किसी की मा ने दूद नहीं पिलाया जो हम इंडिया वालों का दिमाग यूज़ कर ले हलो दोस्तो सुआगत है आपका हमारी यूटूब चेनल रहमत इश्टिकर्स में दोस्तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ इंडिया का बैस जुगार आज मैं आपको ऐसा जुगार दिखाने वाला हूँ कि शायद ही आपने आज तक ना देखा हूँ आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या जुगार है जो हमने आज तक नहीं देखा हूँ तो मैं दोस्तों आज ऐसी एक बाइक दिखाने वाला हूँ चलिए मैं कुछ देर बाद बताता हूँ आज मैं आपको एक ऐसा जुगार दिखाने वाला हूँ कि अगर आपकी बाइक का सीट कवर फट जाए या सीट ही फट जाए या सीट पूरी खतम हो जाए इस पंच ही खतम हो जाए तो आपको क्या करना है आपको एक रूपिया भी खर्च करने की जरूरत नहीं है और आपकी सीट पहले से भी बहतर हो जाएगी ये मैं गारंटी से कह आपको एक रुपिया भी लगाने की ज़रूरत नहीं है और आपकी सीट पहले से बढ़िया हूँ आपको विश्वास नहीं हो राना मेरी बात पर मैं अभी ये प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ कि अगर आपका सीट कवर फट गया है बाइक का या कार का आपका सीट कवर फट गया या आपकी सीट फट गई आपकी बाइक की सीट के अंदर या कार की सीट के अंदर इस पंच नहीं है बिलकुल भी तब भी आप भिना पैस हूं एक ऐसी बाइक जो ये काम सिर्फ इंडिया वाले ही कर सकते हैं किfire किकी मा ने दूद नहीं पिलाया जो हम एंडिया वालों का धिमाग यूज कर लें तो देखे इस एक इंडियन ने किस तरह से अपनी बाइक में जुगाड बनाया है और वो जुगाड 100% काम्याब है और वो बाइक पढ़िया चल रही है कोई दिक्कत नहीं है ना बैटने में ना उटने में ना खड़े होने में ना बैट किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है और बाइक एक नंबर बंदा बैठता है चलाता है फर्स किलास मज़ा आता है किसी तरह की कोई दिकत परशानी नहीं है तो चलिए जादा देर ना करते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट और एक मिनट अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें तो चलिए मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में तब तक आप इस वीडियो का मज़ा लीजिए अवाई गाम मज़ा तो अगर आपकी बाइक की बी शीट इस तरह से कुछ खराब हो गई है तो आप भी कुछ नहीं करना सिर्फ आपको एक तकिया लेना है सबीगे घर में होता है नौर्मली एक तकिया लेना है पिल लो और वो उपनी बाइक की सीट पर रख देना है और उसको पर बैठ जाओ जितना बड़िध तकिया होगा उतना ही ज्याद आपको मदाएगा तो दोस्तो कैसे लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दियें